जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, चैत्र मास चल रहा है और 13 अप्रैल मंगलवार के दिन से चैत्र नवरात्रि शुरू हो रहे हैं। चैत्र नवरात्रि जिस दिन से शुरू होते हैं उस दिन का बहुत महत्व होता है। इसके अलावा ग्रह नक्षत्रों का, योगों का महत्व भी बहुत ही अधिक माना जाता है, जो नवरात्रि का पहला दिन होता है, क्योंकि ये वो पावन दिन है, ये वो शुभ दिन है जब आप अपने सभी कार्य को बिना किसी मुहूर्त के देखे कर सकते हैं, क्योंकि माँ दुर्गा इन नौ दिनों पर पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद देती हैं। अब नवरात्रि का दिन मंगलवार से शुरू हो रहा है और जब भी नवरात्रि का दिन मंगलवार से शुरू होता है तो उसका वाहन जो होता है वो घोड़ा होता है, यानी माँ दुर्गा घोड़े पर बैठकर प्रवेश करने वाले हैं पृथ्वी पर, हमारे घर घोड़े पर बैठकर आने वाली हैं। नवरात्रि के पहले दिन घट स्थापना की जाती है। माँ दुर्गा के भक्त इस दिन पूरी आस्था के साथ घट स्थापना करते हैं। नौ दिनों तक श्रद्धा पूर्वक माता की पूजा करते हैं। नौ दिनों तक चलने वाले इस व्रत में कई सावधानियां भी रखते हैं और कुछ काम तो ऐसे होते हैं इस घट स्थापना के वक्त जिनसे माँ बहुत प्रसन्न होती है। तो हम उन कामों के बारे में जानेंगे सिंह राशि के लिए क्या फ़ायदे आपको होंगे, किस तरह से आपको अपने कार्य करने हैं। छोटी-छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत छोटी होती हैं लेकिन महत्वपूर्ण बहुत होती हैं, उनके बारे में भी बताएंगे, राशिफल के बारे में बताएंगे, किन चीज़ों से लाभ मिलना है, कौन सा वो काम है जो आपको इस दिन ज़रूर करना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। अब दोस्तों, एक तो इस दिन योग बहुत अच्छे बन रहे हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, बुधादित्य योग, महालक्ष्मी योग, बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। और ये सभी योग जो हैं ये ऐसे योग हैं जो कार्य की सिद्धि के लिए, काम को बनाने वाले, काम में लाभ दिलाने वाले, जीवन को अच्छा करने वाले माने जाते हैं। और वैसे भी नवदुर्गा के नौ दिनों की शुरुआत है तो उस लिहाज से भी ये दिन तो बहुत ही उपयुक्त हुआ। अब देखिए, नवरात्रि के पहले से ही लोग साफ सफाई करनी शुरू कर देते हैं अपने घर में, अपने मंदिर में। लेकिन एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें, जब आप अपने घर की साफ सफाई करते हैं तो उसके साथ साथ आपको अपने मानसिक स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है। शारीरिक स्वच्छता की तरफ भी ध्यान देते हैं, लेकिन मानसिक तौर पर भी आपको स्वस्थ, स्व-, स्वच्छ रहना है। एक तो आपको एक दो रोज़ पहले ही तामसिक भोजन त्याग देना चाहिए, यानी 12 अप्रैल से ही आप तामसिक भोजन त्याग दें, क्योंकि 13 अप्रैल से नवरात्रि की शुरुआत है। अंदरूनी और बाहरी स्वच्छता भी बहुत महत्वपूर्ण है। भगवान को भक्त की ओर आकर्षित करती है।
तो इसीलिए व्रत से पहले आप अपनी स्वच्छता को बरकरार रखें ताकि माँ दुर्गा का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सके। दूसरी चीज़ है कि आप अपने घर के मंदिर को साफ करते हैं, तो जब माँ दुर्गा को प्रसन्न करना चाहते हैं तो नवरात्रि के जब आप स्वच्छता का ध्यान रखते हैं तो गंगा जल का प्रयोग ज़रूर करें। पूजा स्थान पर मंदिर को शुद्ध करने के लिए थोड़े गंगा जल का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि गंगा जल सबसे पवित्र माना जाता है, सबसे पवित्र जल है। और जब घट स्थापना करते हैं आप तो अपने घर का जो ईशान कोण है वो सबसे शुभ माना जाता है। हर दिशा महत्वपूर्ण होती है, प्रकृति महत्वपूर्ण है, हर दिशा महत्वपूर्ण है। ईशान कोण में सबसे शुभ माना जाता है अगर आप वहाँ पूजा पाठ करते हैं तो उसे भी आप साफ करें, हो सके तो वहीं घट स्थापना करें, गंगा जल से उसे शुद्ध करें। अब एक चीज़ और होती है जो हमारे हिंदू धर्म का सबसे अहम है और वो है स्वास्तिक का चिन्ह, क्योंकि ये सबसे शुभ माना जाता है, मंगलकारी माना जाता है। तो जब आप ये नवरात्रि की पूजा शुरू करते हैं, घट स्थापना करते हैं, तो उससे पहले आप अपने घर के मुख्य द्वार पर ये स्वास्तिक का चिन्ह ज़रूर बनाएं। कहते हैं कि अगर ये स्वास्तिक का चिन्ह बना हो तो आपके घर में शुभ कार्य होते हैं, सफलता प्राप्त होती है, तो ये बहुत अच्छा है। अपने मन को शांत रखें। पहले जब ऋषि मुनि पूजा पाठ किया करते थे तो मौन व्रत रखते थे। अब उस मौन व्रत का बहुत महत्व होता था। मौन व्रत जब हम रखते हैं तो वो हमारे अंदर एक एनर्जी को एकत्रित करता है। हमारी जो हम कहते हैं जब कि हमारी सारी एनर्जी वेस्ट कर दी, तो ये वो एनर्जी होती है जिसको आप बरकरार रखते हैं। ये आपकी ऊर्जा पूजा पाठ में आप लगाएंगे इस दिन। तो आप घट स्थापना के कुछ घंटे पहले से ही मौन धारण करें। उसके बाद आप जब आप पूजा करेंगे तो एक तो आपके मन में आने वाले विचारों पर विराम लग जाएगा और पूजा पाठ में मन लगेगा और वो जो आपके अंदर की ऊर्जा है वो एक सही दिशा में जाएगी, माँ भगवती के चरणों में जाएगी, उनके ध्यान में जाएगी। तो इन कार्यों की तरफ आपको जरूर ध्यान देना है। अब राशिफल पर आ जाते हैं कि ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो देखिए, आप कामकाज में अपने ऑफिस में बिजी रहेंगे। सोसाइटी के किसी मुद्दे को लेकर आपको अपनी बातों को दूसरों के सामने रखने का मौका मिलेगा। किसी ऐसी मीटिंग में आप जा सकते हैं जो सोसाइटी से जुड़ी हुई हो और अपनी बातें रखने का मौका मिलेगा जिसका प्रभाव कुछ लोगों पर साफ दिखाई देगा। आपके लिए खर्चे ज़रूर बढ़ रहे हैं, खर्चों पर थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश ज़रूर करें। परिवार के कुछ मामले आपको अनदेखे करने पड़ेंगे। घर के बड़े बुजुर्ग हैं जो, उनके साथ आप वक्त बिताएं। अगर आप उनके साथ वक्त बिताएंगे जो स्थितियां जो हैं वो काफ़ी फेवरेबल रहेंगी। लेकिन इस दिन आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, मतभेदों का सामना करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से थोड़ी झुंझलाहट, बेचैनी आपके मन में हो सकती है। अब धन लाभ के योग भी बन रहे हैं इस दिन आपके लिए, लेकिन ऐसा हो सकता है कि सिंह राशि के लोग जो हैं बहुत जल्दी ही गुस्से में आ जाते हैं।
और ये गुस्सा आपको इस दिन नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि धन लाभ के योग हैं, लेकिन आप अपने गुस्सैल स्वभाव की वजह से उस मौके को गंवा सकते हैं, उस चीज़ को आप गंवा सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी घरेलू मामलों में आप समय से अपने सभी कामों को निपटा पाएंगे। जो लंबित कार्य घर के कामकाज थे उनको अच्छे से आप मैनेज कर पाएंगे। अपने जीवन साथी के चेहरे पर मुस्कान ले आएंगे। कुछ उनको आज आप तोहफा भी दे सकते हैं। आज आप उनकी इज्जत भी करेंगे। खुद को भी अभिव्यक्त करने के लिए आपके पास अच्छा समय होगा। आप कुछ ऐसे प्रोजेक्ट पर काम करें जो रचनात्मक हो, आपसे आपके पसंदीदा कोई प्रोजेक्ट हो उस पर काम करें। यात्रा होती है अगर, तो यात्रा के मौके को हाथ से बिल्कुल ना जाने दें, क्योंकि अगर कामकाज के सिलसिले में इस दिन यात्रा होती है तो ये यात्रा आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी। इसीलिए इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दें। इसके अलावा ये वो दिन भी हो सकता है जब आप अपने रुके हुए कार्यों को पूरा कर लें, और अगर आपको अपनी उच्च अधिकारी से स्वीकृति चाहिए थी तो वो भी मिल सकती है। आज आप अपनी जान पहचान का प्रयोग करेंगे, ऊर्जा का प्रयोग करेंगे और अपने कामों को पूरा करा लेंगे। ये स्थिति काफ़ी अच्छी है अपने कामों को पूरा करने वाली। कोई नया काम शुरू करने जा रहे हैं तो आपके सहकर्मी आपका विरोध कर सकते हैं, तो वहाँ थोड़ा ध्यान ज़रूर रखें। अपनी सच्ची भावना किसी को बताना चाहते हैं तो ज़रूर बताएं, क्योंकि वो व्यक्ति आपके बारे में राय बदल सकता है। साझेदारी में आप कोई काम कर रहे हैं या आप अपने व्यवसाय को बंद करके कहीं दूसरी जगह व्यवसाय करने के लिए सोच रहे हैं तो वहाँ थोड़ा सा ध्यान रखें। इस योजना को अभी टाल दें, दूसरी जगह अभी अप्लाई ना करें। रोमांस के मामले ठीक ठाक रहेंगे, बहुत अच्छा नहीं कह सकते लेकिन ठीक ठाक रहेंगे। बाकी दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो स्वास्थ्य ठीक ठाक है, स्वास्थ्य में भी कोई बड़ी परेशानी आपके लिए नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन इस दिन आप एक कार्य ज़रूर करें। एक तो आप बहते हुए जल में तिल प्रवाहित करें, ये एक बहुत उत्तम उपाय होगा। परिस्थितियां आपके अनुकूल इस दिन बन सकती हैं। दूसरी चीज़ है जो आपको ज़रूर करना है, नवरात्रि की शुरुआत है और देखिए जो माँ दुर्गा का वाहन होता है वो सिंह होता है, शेर होता है, आपकी राशि का चिन्ह होता है। तो आज सुबह मंदिर में, दुर्गा मंदिर में माँ दुर्गा को प्रसाद चढ़ाएं और लाल पुष्प चढ़ाएं। इससे क्या होगा, आपकी जो जीवन की नैया है वो पार लगेगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।